Hello everyone, welcome to our channel DRx.Deepak_Pharma। दोस्तों आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है bpharmacy 1st semester students के लिए। आज के वीडियो में हम बात करेंगे difference between suspension and emulsion. तो दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में 5 मार्क्स में ये पूछा जाता है और दस टेन मार्क्स में कभी-कभी पूछते हैं suspension के advantage, disadvantage, method of preparation और suspension को डिफाइन करना, और इसी तरह emulsion के आइडेंटिफिकेशन टेस्ट और उसके emulsion के टाइप्स के साथ ये 10 मार्क्स में पूछा जाता है कभी-कभी। तो इस वीडियो में हम समझेंगे कि suspension और emulsion के डिफरेंस क्या है। तो मैं इस वीडियो में 10 पॉइंट्स बताऊंगा suspension एंड emulsion के डिफरेंस के। तो यह वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को लास्ट तक देखना। और अगर आपको इस वीडियो की pdf चाहिए तो आप हमारे telegram channel को ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ से आपको pdf मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो suspension एंड emulsion के डिफरेंस बिटवीन को देखने से पहले सबसे पहले हम समझते हैं कि suspension एंड emulsion है क्या। तो दोस्तों suspension वर्सेस emulsion, इसके डिफरेंस बिटवीन की हम बात करेंगे। तो ये क्या है, डोजेज फॉर्म बाइफेजिक लिक्विड है, एक तरह का बाइफेजिक ये लिक्विड है, ठीक है। इसको हम डिस्पर्स सिस्टम भी करते हैं और कोर्स डिस्पर्सन भी कहते हैं। तो कोर्स डिस्पर्सन में हमारा suspension एंड emulsion दोनों आ सकता, आ जाता है। तो एप्लीकेशन मतलब इसकी हमें ज़रूरत क्यों पड़ी, जब हमारे पास सिंपल सिरप थी, टैबलेट थी, कैप्सूल थी, तो हम suspension एंड emulsion को बना क्यों रहे हैं। तो इसकी स्टेबिलिटी अच्छी रहती है, लॉन्ग ड्यूरेशन तक रहता है, इसकी बायोअवेलेबिलिटी अच्छी होती है, मार्क्स करता है ये बिटर टेस्ट को। इसमें क्या होता है दोस्तों, दो फेस होता है, एक इंटरनल फेस होता है, एक एक्सटर्नल फेस होता है। जो हमारा इंटरनल फेस होता है उसको हम डिसकंटिन्यूअस फेस कहते हैं और एक एक्सटर्नल फेस होता है जिसको हम कंटिन्यूअस फेस कहते हैं। जो डिसकंटिन्यूअस फेस है वो लेस क्वांटिटी में होता है। इसको टू फेस सिस्टम क्यों कह रहे हैं कि ये बाईफेजिक लिक्विड डोजेस फॉर्म है। अब हम समझते हैं कि suspension क्या है, emulsion क्या है। लाइक एन एग्जांपल, जैसे हम सैंड एंड वाटर ले लिए, उसके साथ हम उसे डिजॉल्व किए तो वो डिजॉल्व नहीं हो पाता है। तो वहाँ डिजॉल्व करने में कौन मदद करेगा, सस्पेंडिंग एजेंट, तब वो डिजॉल्व हो पाएगा। तो इसको हम क्या करें, suspension. suspension में क्या, एक हमारा सॉलिड है जो जिसको हम ग्लोब्यूल कह रहे हैं, जो एक हमारा लिक्विड है जिसको हम वाटर कह रहे हैं। emulsion में क्या होता है, दोनों लिक्विड ही लिक्विड रहते हैं, दोनों लिक्विड ही लिक्विड रहते हैं। तो जिसके कारण क्या होता है, जैसे oil and water, like an example milk. Suspension दो तरह के हैं, फ्लोकुलेटेड हैं, डीफ्लोकुलेटेड है, उसके बारे में आपको पढ़ना होगा। emulsion भी हमारे दो तरह के हैं, एक हमारा oil and water, water in oil. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए दोस्तों अब हम देखते हैं इसके डिफरेंस। तो सबसे पहले हम समझते हैं difference between suspension and emulsion के बारे में। तो चलिए दोस्तों अब हम देखते हैं, जैसे मैंने आपको समझा ही दिया था suspension एंड emulsion क्या होता है, तो अब इसके डिफरेंस को समझते हैं।
तो suspension में क्या होता है, यहाँ सॉलिड पार्टिकल भी होता है और लिक्विड होता है। यहाँ जो सॉलिड पार्टिकल है ये क्या है, हमारा डिस्पर्स फेस है, और जो हमारा लिक्विड है ये हमारा डिस्पर्सन मीडियम है, जिसको हम कंटिन्यूअस फेस कह रहे हैं। तो यहाँ क्या हो रहा है, हमारा सॉलिड पार्टिकल हो रहा है जो ग्लोब्यूल्स की फॉर्म में रह रहा है, और ये लिक्विड है जो कंटिन्यूअस मीडियम की फॉर्म में वहाँ पे रहता है। तो इसको हम suspension बोलते हैं। लेकिन emulsion में क्या होता है कि emulsion में हमारा लिक्विड लिक्विड दोनों फेस हो गया, लाइक एन एग्जाम्पल मिल्क। अब इसकी दूसरी बात करते हैं, यहाँ पे क्या होता है, जो हमारा स्टेबलाइजर की तरह जो काम करता है, यहाँ पे क्या होता है, सस्पेंडिंग एजेंट होता है, लेकिन emulsion में इमल्सिफाइंग एजेंट होता है। एग्जाम्पल बात करें सस्पेंडिंग एजेंट का तो क्या होता है हमारा बेंटोनाइट। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसकी पार्टिकल साइज। इसकी पार्टिकल साइज क्या होती है, suspension की पार्टिकल साइज 0.5 टू 5 माइक्रोमीटर होती है, लेकिन जो emulsion की पार्टिकल साइज होती है, जो ग्लोब्यूल साइज होती है, 0.25 टू 25 माइक्रोमीटर होती है। अब हम इसकी बात करते हैं टाइप, मतलब ये जो suspension है कितने टाइप में, तो ऐसे तो बेस्ड हैं बहुत ही टाइप में, लेकिन जो हमारा इंपॉर्टेंट टाइप्स है वो फ्लॉकुलेटेड और डीफ्लॉकुलेटेड। तो फ्लॉकुलेटेड में क्या होता है, ग्रुप्स बनाते हैं, ग्लोब्यूल्स आपस में ग्रुप्स फॉर्म करते हैं। ये क्या होता है, हमारा जल्दी सेटल डाउन हो जाता है, लेकिन रीसेक के बाद ये अपने नॉर्मल पोजीशन में आ जाता है। लेकिन डीफ्लॉकुलेटेड क्या होता है दोस्तों, ये सेपरेट एंटिटीज में रहता है और ये लंबे समय के बाद ये सेटल डाउन होता है। और ये क्या होता है, एक बार जब सेटल डाउन हो गया, ये जब हार्ड केक फॉर्म कर दिया तो ये अपने ओरिजिनल प्लेस में, नॉर्मल प्लेस में आने आना प्रॉब्लम हो जाता है इसे वापस। इसकी टाइप्स की बात करें emulsion की, तो emulsion की ऐसे तो दो टाइप है यहाँ पे, oil in water, water in oil, लेकिन बहुत सारे टाइप्स होते हैं, जैसे मल्टीपल emulsion हो गया, माइक्रो emulsion हो गया, मैक्रो emulsion हो गया, तो इस तरह होते हैं। अब हम टेस्ट बात करें कि हम कैसे पता लगा सकते हैं suspension को, इवोल्यूशन टेस्ट की बात करें तो हम सेडिमेंटेशन मेथड से हम पता कर सकते हैं। और हम emulsion को कैसे पता कर सकते हैं, कौन से टेस्ट से पता कर सकते हैं, तो हम डाई टेस्ट से पता कर सकते हैं। डाई मतलब हम कलर के according oil soluble water soluble कौन है उसके अकॉर्डिंग पता कर सकते हैं। डाइल्यूशन टेस्ट से और कंडक्टिविटी टेस्ट से हम पता कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं इसकी मेथड्स की। तो दोस्तों मेथड क्या है उसको हम समझते हैं। तो मेथड में हम जैसे मेथड में हम ट्रिचुरेशन मेथड करते हैं और कोलाइडल मिल। जो कोलाइडल मिल है suspension में लार्ज स्केल के लिए यूज होता है। और जो हमारे emulsion में मेथड है wet gum method, dry gum method, बोतल मेथड, ये सब मेथड होता है। तो जैसे इसमें जो वाइल गम वाटर हम लेके बनाते हैं तो इसमें जो हमारा गम होता है वो एक तरह का इमल्सिफाइंग एजेंट की तरह हमारा काम करता है। अब इसकी प्रॉब्लम क्या है, जो suspension प्रॉब्लम क्या है, ये हार्ड केक फॉर्म कर देता है, और emulsion की प्रॉब्लम क्या है, ये क्रीमिंग फॉर्म कर देता है। तो ये इसकी प्रॉब्लम है। अब जो हमारा suspension है, देखना दोस्तों, जो हमारा suspension है इसको जब फ्रीजिंग स्टोरेज में रखते हैं तो ये एग्रीगेशन फॉर्म करता है, लेकिन जो हमारा emulsion है उसको फ्रीजिंग स्टोरेज में रखते हैं तो वो क्रैकिंग फॉर्म करता है। लाइक एन एग्जांपल suspension का लोशन, मोस्ट ऑफ Most of lotion present in suspension, जो मोस्ट ऑफ लोशन है वो प्रेजेंट है किन किन फॉर्म में, वो suspension के फॉर्म में। और emulsion का एग्जांपल दूँ तो क्रीम, मोस्ट ऑफ जो क्रीम है वो प्रेजेंट है emulsion के फॉर्म में। Like an example PCM suspension, like an example liquid paraffin emulsion. तो ये emulsion का एग्जाम्पल हुआ। तो दोस्तों देख सकते हो मैंने कितनी अच्छे तरह से 10 पॉइंट को बताया है आप लोगों को काफ़ी इजी तरीके से। और पहले भी मैंने आपको समझाया कि suspension के फेस बताया कि बाईफेजिक इसको क्यों बोलते हैं, इसमें क्या होता है, कैसे होता है, तो सभी को मैंने अच्छे से समझाया। तो I hope यह वीडियो आप लोगों को बहुत ही अच्छा लगा होगा। Please like share and subscribe, also share with friend. Thanks for watching my video. तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही मज़ेदार वीडियो के साथ।